कोटा में कोरोना संक्रमन के बीच नदी पार्क्षित्र में रोजना सेकडो लोगों का खाना तैयार किया जा रहा है जिसके पूरी मोनिटरिंग हडोती विकास मोर्चा के अध्यक्ष राजिंदर साखला के द्वारा की जा रही है राजिंदर साखला का कहना है कि UDH मंत्री शांती धारिवाल के निर्देश पर करीब 33 दिन से कोटा में खाना वित्रित किया जा रहा है कोटा में कोई भी करीब भूका ने सोय इसके लिए सभी जगों पर कोंग्रेस कारेकरता दिन रात मेहनत कर रहे है कोटा शेयर में लगातार कोरोना पोजिटिव का आंकड़ा बरता जा रहा है अगर लोगडाउन की बात करें तो लोगडाउन को आज 34 दिने अगर लगातार जरुरत मंद लोगों के लिए सप्लाइज कोटा से चालिए तसीरों मैं आप साथ तोर पर देख सकते हैं यूडियेच मंत्री शांतिदारीवाल पहल पर एक किचन तयार की गई है जो लगड़ बच्टिस दिनों से काम कर रही है यहां पर रोज आजा सब्डियों का इस्टोग आता है लगातार यहां से जब से 12 जार आदमियों का रोज बोजन बनाया जारा है सब्सी चसाथ यहां पर खाने की पूरी व्यवस्ता की गई है उनके पेकिट यहां पर उसे सप्लाइज शेयर में दिये जारा है देखिए किस तरह से यहां पर रोटी बनकर तयार हो रहा है लगातार अगर बात दी जाए तो रोज 12 जार बेक्टों का बहुत यहां पर पूरी एक टीम लगी हुई है यह तीम इस खाने को पेक करने के कारे कर रही है और यह वरकर इन खाने को पेकिटों को जमा कर यहां पर उन जरुरत मन लोगों को विजवाएंगे जिनको इनकी आओ सकता है हमारे साथ है अड़ो की विकास मोर्चा के अज्जेक सी राइंजर सागला मोजूद है किस तरह की बेवस्ता है और इनको किस तरह से उटा के विविन इलाफों में बेज़ा जा रहा है इसले 32-33 दिनों से यहां पर दोनों टाइम का खना बन रहा है मेरे काल से 18-20 घंटे हैं यहां पर पूरी लेवर काम करती है उटा के विविन शेत्रों में हम यहां से गाडियों से बरकर भेज़ते हैं हमारे जो वालिंटर्स हैं उनके पास हम भी जाते हैं वो अपने शेत्र में जहां पर उनको गरीब या आसा है या मजबूर आदमी निखते हैं उनको खाना बिक्रिप कर रहे हैं और ये सारा कारिये धारिवाल साब के दौरा हो रहा है कोटा में लोगडाउन और धारा 144 के बीच शहर पुलिस की ओर से फ्लैग मार्च किया गया जिसमें डियाईजी रवीदत गोड एसपी गोरव यादाव सहित शहर के सभी सीयो और थानों के सीयाई मोजूद रहे ये फ्लैग मार्च कोटा के गुमानपुरा मल्टी परपज स्कूल से शुरू हुआ जो की सुरजपोल गेट, केथुनी पोल, घंटा घर, बजाज, खाना, सहित शहर के कई इलाकों से निकला साथ ही लोगों को घरों में ही रहने की हिदायत भी दी गई